Neer Mahal, जिसका मतलब होता है वाटर पैलेस। ये वाटर पैलेस हमारे एशियन सबकॉन्टिनेंट का सबसे बड़ा वाटर पैलेस है। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं आप लोगों का होस्ट और दोस्त neeluthpol और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Ryd2Trip पे ये वीडियो। तो दोस्तों आज मैं हूं Neer Mahal में, जो है हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट त्रिपुरा के सिपाहीजला डिस्ट्रिक्ट के मेलाघर एरिया में। ये वाटर पैलेस जाने के लिए हमें पूरा rudra sagar lake क्रॉस करके जाना पड़ता है। इस पैलेस का नाम वाटर पैलेस इसलिए पड़ा क्योंकि ये चारों ओर से rudra sagar lake से घिरा हुआ है। ऐसा हमारे इंडिया में और एक वाटर पैलेस है जो स्थित है हमारे राजस्थान के उदयपुर डिस्ट्रिक्ट में।
में तो बहुत खूबसूरत दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हो ये जो छोटा छोटा दिखाई देगा एक महल के जैसा, ये यहाँ पर है और यहाँ से देखने में तो बहुत खूबसूरत दिखाई दे रहा है। देखते हैं वहाँ पर जाने के बाद कैसा दिखाई देता है। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्दी जाके लाइक कीजिए, लाइक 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 सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। तो हम लोग आ चुके हैं और अभी हम लोग ऊपर चढ़ रहे हैं। ऊपर चढ़ने के बाद यहाँ पे और एक टोकन लेना पड़ता है जो शायद तीस रुपये का है। वहाँ पर तो हमने कार के लिए पचास रुपये दिया, इसके बाद आ, बोट के लिए हमने पचास रुपये का टिकट किया और अभी यहाँ पर अं-, अंदर जाने के लिए थर्टी रुपीज़ का चाहिए होता है। और यहाँ पर चार्ट है बना हुआ, एडल्ट के लिए थर्टी रुपीज़, माइनर्स के लिए ट्वेंटी।
ये खूबसूरत सा Neer Mahal बनाया गया था महाराजा बीर विक्रम किशोर माणिक्य बहादुर उनके द्वारा। ऐसा कहा जाता है कि ये Neer Mahal उनका समर पैलेस हुआ करता था। ये महल बनने के लिए पूरा आठ साल का समय लगा था और ये महल बनाया गया था ब्रिटिश कंपनी के द्वारा। ऐसा कहा जाता है कि ये महल जब बन रहा था तब महाराजा का आदेश था कि ये महल दोनों Indian and Mughal architectural style से बने। इस महल का नाम Neer Mahal रखा गया था कविगुरु रविन्द्रनाथ ठाकुर जी के द्वारा। महाराजा ने इस महल को दो पार्ट में डिवाइड किया था, एक था सोल्जर्स के लिए और एक पार्ट था रॉयल फैमिलीज के लिए। महल में एंटर करने के बाद सबसे पहले हमें conference room and dancing room दिखाई देता है। ये डांसिंग रूम कुछ इस तरीके से बनाया गया है कि ये हर एक रूम से इसका अच्छे से व्यू आए। इस महल का बनावट लगभग उस ज़माने का फाइव स्टार होटल के जैसा ही था। कहा जाता है कि उस ज़माने में ब्रिटिश कॉलोनियल ऑफिसर्स राजा से मिलने के लिए यहाँ पर आया करते थे। अभी के ज़माने में जैसे लोग अपना कार पार्क करने के लिए पार्किंग स्पॉट बनाते हैं, उस समय महाराजा ने अपना बोट पार्क करने के लिए अलग से एक पार्किंग स्पॉट बनाया था, जिस स्पॉट का नाम था रॉयल बोट घाट। इस महल में कुल मिला के चौबीस रूम हैं।
हर एक रूम का अलग-अलग महत्व है। ऐसा कहा जाता है कि महाराजा अपनी रानी कांचन प्रभा देवी से बेइंतहा प्यार किया करते थे। उन्होंने अपने रानी कांचन प्रभा देवी के लिए खास करके एक बगीचा बनाया था, जहां पर वो अपनी दासियों के साथ घूमा करती थी। ऐसा कहा जाता है कि महाराजा हर एक समर के सीज़न पे अपनी रानी के साथ यहाँ घूमने आते थे और यहाँ आके इस खूबसूरत नज़ारे का लुत्फ़ उठाते थे। अब है 1946, एट द एज ऑफ 39 महाराजा का देहांत हो गया। उनके देहांत होने के बाद इस महल का जिम्मेदारी उनके बेटे के ऊपर आया। ये हंसता खिलता महल ज़्यादा दिन तक हंसता खिलता नहीं रह गया था, इसका भी फॉल डाउन हुआ था। इंडिया में जब राजतंत्र ख़त्म होकर प्रजातंत्र का शासन शुरू हुआ, तब इस महल का भर पोषण करने के लिए राजा के पास इतना पैसा नहीं था। उस समय महाराजा के बेटे ने इस महल को ऐसे ही लाचार छोड़ दिया था। जब ये महल 15-20 साल के लिए ऐसे ही लाचार पड़ा हुआ था, उस दौरान यहाँ पर लोकल लोग आके रहने बसने लग गए थे। जब तक त्रिपुरा गवर्नमेंट का नज़र इस महल की तरफ पड़ा, तब तक यहाँ का 60% चीज़ें डैमेज हो चुका था। इस महल का बहुत सारा कीमती चीज़ें जो पहले ज़माने में हुआ करता था, ये सारा चीज़ें यहाँ के लोकल लोगों ने तोड़ दिया था या फिर लेके चले गए थे। ये जो खूबसूरत सा महल आप आज देख पा रहे हो, ये महल स्पेशली रिकॉन्स्ट्रक्ट किया गया था त्रिपुरा गवर्नमेंट के द्वारा और यहाँ से आज त्रिपुरा गवर्नमेंट बहुत सारा रेवेन्यू जनरेट करता है, specially from the boat service. तो दोस्तों, आप लोगों को ये Neer Mahal कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और मेरा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को एक लाइक कीजिए और आप लोग अगर यहाँ पर घूमने आना चाहते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, लेट मी नो। और thank you all for watching the video, thanks a lot.